कि सबसे पहले तो Delimitation Commission को हमने सिरे से reject किया हुआ है हमें कोई फरक नहीं पढ़ता है कि उसके बारे में क्या फैसला आता है और जो Reorganization का Act है वो already Supreme Court के सामने Pending है 370 Pending है, सब कुछ Pending है तो जब बहुत चीज़े Pending है इस पे वो फैसला कैसे दे सकते हैं तो यह तो एक Delimitation तो एक Tactical Rigging का एक Process था जो एलेक्शन से पहले Rigging करनी होती है वो उन्होंने किया Majority को Minority में Convert किया Minority को Majority में Convert किया B.J.P के हाग में तो इसलिए हमने पहली इसको reject किया हमने तो इसमें कोई Participate भी नहीं किया इसकी Discussion में यह बिल्कुर से हम इसको खारिज करते हैं जी जुड़ी शेरी पर बरुसा रहा है उस तरीके से लिए जुड़ी शेरी की जहां तक बात है एक गरीब जाएगा कहा हो है मगर आपको खुद मालूम है कि जो Justice चंदर चूर है उन्होंने खुद बताया है कि जो हमारे निचले लेवल की जो Justice है जो Lower Coats है वो जमानत देरे से गवराते हैं तो अगर कोई Court जमानत देरे से गवराते हो तो वो फैसला क्या करेगी तो Justice is the last resort for anyone किसी के लिए भी आखरी उमिए जुड़ी शेरी होती है मगर Unfortunately मैंने पहले भी कई बार कहा है कि एक वक्त था एमर्जनसी में उस वक्त की सिटिंग प्राइमिसर इंदरा जी के खिलाब Court का फैसला आया उसको Unseat किया गया मगर आज ऐसा है कि आज के वक्त में जो Courts जमानत नहीं दे पाते हैं जमान दे लिए उती तो उनसे पासले के वक्त मैं जब के के वक्त मैं के के वक्त के वक्त